वेल्किम टू जानवर की जानकारी आज का जानवर है छोटी पूच और बिडडिक एनरजी वाला हिपो है आफ्रिका का सबसे डेंजरिस आनिमल मेकिंग हिपोकृत्स दे सेकंड डेंजरिस हिपोस वेजटेरियन होते है लेकिन इनकी हरकते काफी नॉन वेजटेरियन वाली होती है ये अपने रस्ते में आने वाली सारी चीज़े तोड़ देते है जैसे इनसान, डियर, क्रोकडाइल, वाटरमेलन, खुद की ओलात, कस्मेवादे रस्मे, सब कुछ हिपोस काफी टेरिटारिल होते है आप इनसे कश्मीर ना भी मांगो तो भी ये आपको चीर देंगे और दूद मांगो तो ऐसे मांगना वरना ये आपकी खीर बना देंगे मुझे एक बाद समझ नहीं आती कि इनसानों को अपनी जान पे खेल कर कुछ जानवरों का दूद निकालना क्यों है आखिर ऐसा क्या है इसके दूद में जो इसको सुबा सुबा डिलिवरी में मिलता नहीं है हिपोस का मूँ चार फीट तक खुलता है आप इन्हें तूजोरी की तरह यूज़ कर सकते हो बस इस ते जोरी का पासवर्ड है आपकी मौत हिपोस के दाथ आइवरी से बने है और इंसानों को रियक्शन टू आइवरी हमेशा से रहा है हिपोस अर हंटेड एंड किल्ड फॉर रैर्पी वेर आर हिपोस फाउंड अलसू इन कोलंबिया नॉट टॉकिंग अवट शकीरा लेट मी एक्स्प्लेइन पैबलो वेसकोबार ने नेटफ्लिक्स को दिया है नार्कोस और कोलंबिया को हिपोस बोले तो भाई को हिपो का अटिटूड पसन आया था क्या सर्टेन मिट सबार हिपोस तैट हिपोस काफी स्लो होते हैं हिपोस आप से और अगर हिपो आपके पीछे पड़ जाए तो आपका एक लौता आप्शन है सूसाइड मिट नमर टू हिपोस काफी क्यूट होते हैं और वल्नरिबल होते हैं एक अकेला हिपो कभी भी खुली तिजोरी की तरह नहीं होता है इसे खाने के लिए सब हिपो के मरने का इंतिजार करते हैं आखे बंध होते ही नंगा नाच शुरू होने वाला है लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगी के हिपो के सारी विडियो काफी रिलाक्सिंग होते हैं सारा गुसान कर जाते हैं टोंट बी अ राइनो, बी अ हिपो, टोंट बी मिडियोकर राइट नाव आइम हिपो इंग आउट तोड तोड खोपडी तोड सालेगा